जय हिंद, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल स्काउटिंग सीखो और सिखाओ में स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं छोटी छोटी मगर मोटी बातें। हेलो दोस्तों, खुशखबरी खुशखबरी खुशखबरी। जिस वैकेंसी का आप लोग इंतजार कर रहे थे कि रेलवे स्काउट गाइड कोटा की वैकेंसी कब आएगी, तो वह पल आ गया है। कब से यह फॉर्म को भरा जाएगा, कब तक इसका लास्ट डेट है, इस फॉर्म को भरने के लिए कितनी उम्र होनी चाहिए और कौन-कौन से लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं, इस फॉर्म को भरने के लिए योग्यता और स्काउटिंग गाइडिंग की योग्यता क्या होनी चाहिए, इस स्काउट गाइड कोटा यानी परीक्षा में कैसे कैसे और कहां से क्वेश्चन आते या आ सकते हैं और यह फॉर्म किस किस जगह के लिए निकला है, इन सब के बारे में आज मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं आपको सभी स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो सबसे पहले हम उम्र की बात करते हैं, यानी एज कितनी होनी चाहिए। तो आप यह समझ कर चलिए कि आपकी उम्र 18 से 33 वर्ष होनी चाहिए। तो लेवल 2 के लिए 18 प्लस होनी चाहिए और 30 वर्ष से कम होनी चाहिए और इसकी योग्यता 10+2 यानी इंटरमीडिएट पास होना चाहिए। और लेवल 1 के लिए एज 18 प्लस होनी चाहिए और 33 वर्ष से कम होनी चाहिए और इसकी योग्यता 10 पास यानी हाई स्कूल पास होनी चाहिए। इसके बाद जिसकी उम्र 30 या 33 साल से ऊपर हो गई है तो ओबीसी को 3 साल और एससी एसटी को 5 साल की छूट दी जाएगी। अगर आप इस उम्र की कैटेगरी में आते हैं तो तभी आप फॉर्म को भर सकते हैं। और एक बात, जिसकी उम्र 2004 के बाद की है वह इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं, क्योंकि इसमें दिया हुआ है कि 1/1/2004 जन्मतिथि की निचली सीमा सभी के लिए दिया हुआ है, इससे नीचे के लोग नहीं भर सकते हैं। चित्र में देखकर आप समझ सकते हैं। इसके बाद है यह फॉर्म किस किस जगह के लिए निकला है। तो यह फॉर्म मुंबई, भुसावल, नागपुर, पुणे और सोलापुर मंडल के लिए मध्य रेलवे ने इस स्काउट गाइड वैकेंसी को निकाला है। इसके बाद है कि इस स्काउट गाइड कोटा यानी परीक्षा में कैसे कैसे और कहां कहां से क्वेश्चन आते या आ सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि यह स्काउट गाइड कोटा के नोटिफिकेशन में दिया हुआ है कि स्काउट गाइड रोवर रेंजर को कहां-कहां से क्वेश्चन आ सकते हैं, यह आप चित्र में देखकर समझ सकते हैं। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं कि इसमें क्वेश्चन scout guide rover ranger के प्रवेश से लेकर राष्ट्रपति पुरस्कार तक के सिलेबस से क्वेश्चन आते हैं और इसके अलावा कुछ अलग से जीके भी पूछे जाते हैं। इसके अलावा वर्ल्ड स्काउटिंग गाइडिंग से संबंधित भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यानी कि इस स्काउट गाइड कोटा भर्ती में स्काउटिंग गाइडिंग के विश्व स्तर तक के क्वेश्चन पूछे जाते हैं या पूछे जा सकते हैं। इसकी कोई सीमा निर्धारित नहीं होती है। जो भी क्वेश्चन आएगा वह आपको स्काउटिंग गाइडिंग से ही संबंधित पुस्तक से और कुछ अलग से जीके भी आ सकता है। इसके बाद है कि कब से यह फॉर्म को भरा जाएगा, कब तक इसका लास्ट डेट है। तो इस फॉर्म को भरने की तिथि 6 दिसंबर 2021 को दिन के 11 बजे से स्टार्ट यानी भरा जाएगा और अंतिम तिथि है 20 दिसंबर 2021 को शाम के 5 बजे तक रहेगा, यानी यह दिया हुआ है। आप इस फॉर्म को अंतिम तिथि के शाम के 5 बजे से पहले पहले तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसके बाद है कि इस फॉर्म को भरने के लिए योग्यता और स्काउटिंग गाइडिंग की योग्यता क्या होनी चाहिए। तो योग्यता में लेवल एक के लिए हाई स्कूल पास और लेवल दो के लिए टेन प्लस टू यानी हाई स्कूल पास और इंटरमीडिएट पास होना चाहिए। और स्काउटिंग गाइडिंग की योग्यता में राष्ट्रपति awarded scout guide rover ranger हो, यानी कि राष्ट्रपति पुरस्कार प्राप्त होना चाहिए। इसके बाद दूसरा है हिमालय वुड बैज, किसी भी सेक्शन से होना चाहिए, मतलब कि आप या तो हिमालय वुड बैज प्राप्त हो या तो राष्ट्रपति अवार्ड प्राप्त हो, इन दोनों में से कोई एक जरूर होना चाहिए। और इसके साथ साथ पाँच साल का सक्रियता प्रमाण पत्र होना चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को भरने के योग्य होंगे और तभी आपका फॉर्म सेलेक्ट होगा। तो दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं कि मैंने रेलवे स्काउट गाइड कोटा के वैकेंसी में लगने वाले सर्टिफिकेट व मिलने वाले अंक इत्यादि की वीडियो पहले ही बना दी है। उस वीडियो का वीडियो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से देखकर समझ सकते हैं। और एक बात का आप ध्यान रखिएगा कि फॉर्म को भरने से पहले आप इस फॉर्म के नोटिफिकेशन को एक बार जरूर पढ़िएगा और इस नोटिफिकेशन में जो जो चीज़ें लिखी हैं वह बताई गई हैं, उनको ध्यान से पढ़ने के बाद ही आप फॉर्म को भरिएगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात, आप अपना जिस भी लेवल में फॉर्म भरिएगा उस फॉर्म की प्रिंट आउट निकलवा कर अपने पास जरूर रखिएगा। इसकी अधिक जानकारी के लिए आप R R C R dot com दो हज़ार इक्कीस ऑनलाइन अप्लाई को गूगल में लिखकर सर्च कर देख सकते हैं। और इस वैकेंसी की नोटिफिकेशन की pdf link मैंने डिस्क्रिप्शन में हिंदी और अंग्रेजी दोनों में दे दिया है, आप वहां से लोड कर देख और समझ सकते हैं। तो दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। जय हिंद।